हेलो स्टूडेंट्स, तो Complex Number के आज के इस लेक्चर में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं conjugate of a complex number. भैया Conjugate जो है Complex Number में वो बहुत काम आता है, काफ़ी जगह आता है, तो इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि इसकी क्या प्रॉपर्टी है, ये होता क्या है, इसका ज्योमेट्रिकल मतलब क्या है। ठीक है, अब देखो conjugate of a complex number क्या है। जैसे हमारे पास कोई Complex Number है z, और z हमें लिखा हुआ है x प्लस आइटा वाई या a प्लस आइटा बी, जहां पे x और y हमारे दोनों रियल नंबर हैं। ठीक है, अगर किसी Complex Number में हम आइटा को माइनस आइटा से रिप्लेस कर दें, जहां कहीं भी आ रहा है, जितनी भी जगह आ रहा है, तो हमारे पास जो Complex Number ऑब्टेन होगा उस Complex Number को हम क्या बोलेंगे, conjugate of that complex number. तो if we replace iota with minus iota, if we replace iota with minus iota everywhere in the complex number, then the obtained complex number is known as conjugate of that complex number. तो जैसे z हमारे पास है x प्लस आइटा वाई, उसको लिखने का तरीका क्या है, Conjugate को z बार, कि Conjugate को लिखने का तरीका क्या है, z बार। तो z बार हमारे पास क्या होगा, x माइनस आइटा वाई। सिंपल, इसे लिखना तो बहुत ही आसान है कि भाई कोई Complex Number x plus iota y है तो उसका Conjugate क्या है, x माइनस आइटा वाई। जैसे मान लो सपोज करो कोई Complex Number है z 2 प्लस थ्री आइटा, तो इसका z बार क्या होगा, सिंपल 2 माइनस थ्री आइटा। ठीक बात। जैसे सपोज करो कोई Complex Number है z, और z है हमारे पास 3 plus four iota upon one minus iota into cos pi by three plus iota sine pi by three. Let's say ये कोई Complex Number है। ठीक है, तो what should be the z bar. Z bar क्या होगा कि जहां जहां आइटा आ रहा है वहां वहां उस आइटा को किससे रिप्लेस कर दो, माइनस आइटा से। तो z बार क्या होगा, थ्री माइनस फोर आइटा, ठीक, यहाँ आइटा से रिप्लेस कर दिया माइनस आइटा से, cos pi by three minus iota sine pi by three, ठीक, और नीचे क्या होगा, वन प्लस आइटा। भाई वन माइनस आइटा का Conjugate क्या हो गया, वन प्लस आइटा। जैसे मान लो कोई हमारे पास फंक्शन की टर्म में दे रखा है कि भाई z हमें कोई दे रखा है f of a plus iota b, कि भाई किसी फंक्शन में a प्लस आइटा बी लिखा हुआ है, तो what should be the z bar, कि भाई z बार हमारे पास क्या होगा, z बार होगा function of a minus iota b, मतलब उस फंक्शन में जहां जहां a प्लस आइटा बी आ रहा है उसे हम किससे बदल देंगे, माइनस आइटा बी से।
माइनस आइटा से, तो z बराबर z बार बराबर a माइनस आइटा बी। तो ये तो हुआ Complex Number का Conjugate लिखने का तरीका कि भाई Complex Number का Conjugate हम कैसे लिखते हैं। अब Complex Number का Conjugate हमने लिख लिया कि भाई Conjugate लिखने का ये तरीका हो गया। Conjugate लिखने के बाद बात करते हैं इसकी geometry की कि भाई ये आखिर क्या-क्या चीज़ें हमें बताता है। अब जैसे सपोज करो ये हमारे पास है z और ये है हमारे पास क्या, x प्लस आइटा वाई। ये है हमारे पास z और ये है क्या है, x प्लस आइटा वाई। अब सोच समझ के सोचो कि ये x माइनस आइटा वाई कहाँ है। x माइनस आइटा वाई, x इधर माइनस वाई इधर, तो x माइनस आइटा वाई बराबर z बार। तो अगर ये z है तो ये z बार है, मतलब ये पॉइंट अगर z है तो ये पॉइंट हमारे पास क्या है, z बार है। अब ये पॉइंट z और z बार, ये z बार हो गया, एक दूसरे की क्या है भाई? अगर हम geometry की बात करें तो z एंड z बार क्या हैं, एक दूसरे के मिरर इमेज हैं कि z and z bar are mirror image of each other with respect to real axis. कि भाई इस बात को ध्यान रखना कि z and z bar are, z and z bar are, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, are mirror image of each other, each other with respect to real axis, with respect to real axis, कि भाई रियल एक्सिस के रिस्पेक्ट में ये एक दूसरे के क्या होते हैं, मिरर इमेज हमारे पास होते हैं। अच्छा, जैसे मैं एक में एक दो चीज और बताता हूँ geometry की। जैसे z ये है, सोचो माइनस जेड कहाँ होगा, माइनस जेड, भाई माइनस जेड होगा क्या, what should be the minus z? Minus z होगा minus x minus iota y. अब अगर x प्लस आइटा वाई ये है तो minus x minus iota y यहाँ पर कहीं होगा, ये जस्ट इसके डायमीटर, इसकी जस्ट अपोजिट यहाँ पे, तो ये होगा minus z, this one is minus z. Where should be minus z bar, भाई माइनस ऑफ जेड बार कहाँ पर होगा ये सोचो। अब देखो माइनस जेड का Conjugate क्या है, माइनस जेड बार, तो इसका रियल एक्सिस के रिस्पेक्ट में इमेज, तो इसकी इमेज यहाँ पे कहीं होगी, ये इसे थोड़ा सा एक्सटेंड कर दें तो ये होगा माइनस जेड बार। तो जेड कहाँ है, जेड बार कहाँ है, माइनस जेड कहाँ है, माइनस जेड बार कहाँ है, ये मैंने आपको यहाँ पे चमकाया है, चमक में आ गया होगा ये, इसमें तो कोई दुख नहीं हुआ होगा। अब बात करते हैं कि यार इसकी प्रॉपर्टी की, कि भाई इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टी हमारे काम की हो सकती है, what are the properties of this Z bar. तो प्रॉपर्टी की अगर हम बात करें कि भाई इस कौन जेड बार की क्या-क्या प्रॉपर्टी हमारे पास हो सकती हैं, मैं थोड़ा इधर जगह बना लेता हूँ क्योंकि चीज़ें काम आने वाली हैं।
ठीक है, इधर मैं जगह बना लेता हूँ, ये हटा देता हूँ, माइनस जेड का कोई ऐसा खास रोल नहीं है, ठीक है, ये हटा दिया मैंने। अब देखो यहाँ पे ये लेंथ इसके बराबर है, बराबर है, इसका मतलब पहली प्रॉपर्टी तो हमारे पास ये आ गई, लेंथ बराबर है तो mod of z bar is equal to mod z, हाँ या ना भाई, mod of z bar is equal to mod of z, done. चलिए दूसरी प्रॉपर्टी की बात करते हैं। अब इसका आर्ग्यूमेंट अगर थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा भाई, नो डाउट मिरर इमेज है तो ये एंगल भी कितना होगा, थीटा। तो जेड बार का आर्ग्यूमेंट अगर थीटा है, जेड का आर्ग्यूमेंट अगर थीटा है तो आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड बार कितना है, माइनस थीटा। तो मतलब अगर argument of z is theta then argument of z bar is minus theta. ठीक बात, इसका मतलब हम ये लिख सकते हैं कि आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड बार बराबर माइनस आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते भाई? ये थीटा है, ये माइनस थीटा है, तो argument of z bar minus argument of z लिख सकते हैं। चलिए ये दो प्रॉपर्टी हो गई, this are property number two. Property number three which is again very useful. अब what is this property number three? जैसे सपोज करो ये जेड है, है ना, इसका आर्ग्यूमेंट थीटा है, मॉडुलस मान लेते हैं आर है, है ना, तो जेड को मैं क्या लिख सकता हूँ आइलर फॉर्म में, आर ई की पावर आइटा थीटा लिख सकता हूँ कि भाई दिस इज आर ई की power iota theta. Z bar इसका आर्ग्यूमेंट माइनस थीटा है, मॉडुलस आर है, तो जेड बार को मैं क्या लिख सकता हूँ, आर ई की पावर माइनस आइटा थीटा। तो ये तो है आर ई की पावर आइटा थीटा और ये है माइनस आर ई की पावर आइटा थीटा। लेट से दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो z into z bar is equal to r square e की power iota theta into e की पावर माइनस आइटा थीटा, वन हो जाएगा। तो आर स्क्वायर का मतलब क्या है, this is mod z square, तो z into z bar mod z square के बराबर होता है। तो ये प्रॉपर्टी लिख लेते हैं कि z इंटू जेड बार बराबर मॉड जेड स्क्वायर, कि z into z bar mod z square के बराबर होगा, या मॉड जेड स्क्वायर बराबर z इंटू जेड बार। भाई किसी मोड का स्क्वायर करना है तो उसे z इंटू जेड बार लिख सकते हैं। इसको इस तरह भी एक्सप्लेन कर सकता था मैं कि जैसे z इंटू जेड बार निकाला जाए तो ये है x प्लस आइटा वाई और ये है x माइनस आइटा वाई, A plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square, तो ये हो गया x square minus iota square y square, iota square minus one होता है तो x square plus y square, x square plus y square mod z का स्क्वायर होता है। इस तरह भी एक्सप्लेन कर सकते थे इसे। तो z into z bar mod z square के बराबर बच्चों अपना होता है। तो ये तीनों प्रॉपर्टी बहुत बेसिक हैं और ये हमने इस डायग्राम से निकाली है। Property number four, property number four है किसी Complex Number के Conjugate का Conjugate निकालोगे तो क्या होगा, z बार का बार निकालोगे तो क्या होगा, वही आ जाएगा, z बार का बार will be z। ठीक। प्रॉपर्टी नंबर फाइव कि अगर दो Complex Number एडिशन या सब्ट्रैक्शन में है और उनका हम Conjugate लेना चाह रहे हैं, कि एडिशन या सब्ट्रैक्शन में और उनका हम क्या लेना चाह रहे हैं, Conjugate. तो Conjugate भाई इस पे आइटा को माइनस आइटा से रिप्लेस कर दो, इसमें रिप्लेस कर दो, तो ये होगा क्या, z one bar plus minus z two bar. Yes और नो। जो काम एडिशन के लिए है, सब्ट्रैक्शन के लिए है, वही काम मल्टीप्लिकेशन के लिए भी है। जैसे प्रॉपर्टी नंबर सिक्स की भी दो Complex Number अगर मल्टीप्लिकेशन में है, z one into Z two और उसका बार लगा रखा है, तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, z one bar into z two bar. और यही काम डिवीजन में कर सकते हैं कि z one upon Z two का बार अगर दे रखा हो तो हम इसे लिख सकते हैं z one bar upon Z two bar. ये सारी की सारी प्रॉपर्टी एक ही बात से निकल रही है अपनी, भाई सारी की सारी प्रॉपर्टी अपनी एक ही बात से निकल रही हैं। ठीक है। अच्छा, प्रॉपर्टी नंबर एट की बात कर लेते हैं। अगर जैसे मान लो किसी z की पावर n का बार हो तो हम इसे z बार की पावर n लिख सकते हैं, हम इसे z बार की पावर n लिख सकते हैं। तो ये हमारे पास Conjugate की प्रॉपर्टी है। Conjugate की और क्या प्रॉपर्टी है, भाई जैसे ये तो प्रॉपर्टी हो गई, अब इस डायग्राम की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं इस डायग्राम को हटा देता हूँ। हाँ, और प्रॉपर्टी क्या है, जैसे प्रॉपर्टी नंबर नाइन की बात करते हैं। ये सोचो z प्लस z बार कितना होगा, what is z plus z bar. भाई z है x प्लस आइटा y और भाई z है x प्लस आइटा y और z बार है x माइनस आइटा y, तो z प्लस z बार कितना होगा, टू एक्स। टू एक्स को हम लिख सकते हैं two times real part of z, कि z प्लस z बार बराबर two times real part of z होता है। इसी तरह अगर मैं कहूं कि यार z माइनस z बार कितना होगा, that is two z minus z bar, इसमें से ये घटाएंगे तो क्या बचेगा, टू आइटा वाई। वाई को हम लिख सकते हैं इमेजिनरी पार्ट ऑफ z।
तो z plus z bar two times real part of z होता है, z minus z bar two iota times imaginary part of z हमारे पास ये होता है। अब देखो अगर ये कहा जाए कि भाई b zero होता है, अगर ये b zero है मतलब b या y zero होता है तो z कैसा होता है, प्योरली रियल नंबर। तो अगर z एक प्योरली रियल नंबर है तो ये जीरो है, तो z माइनस जेड बार कितना हो गया, जीरो। तो if z minus z bar या z बराबर z बार, अगर z z बार के बराबर है, कोई z z बार के बराबर है, मतलब इमेजिनरी पार्ट जीरो है, तो ये इंप्लाई करता है z is purely real number, purely real number. Z हमारे पास कैसा है, प्योरली रियल। या फिर जैसे कई बार बोला जाता है कि भाई z एक प्योरली रियल नंबर है, तो हम उसमें कंडीशन क्या लगाएंगे, z बराबर z बार। हम उसमें कंडीशन क्या लगाएंगे, z बराबर z बार। जैसे एक प्रॉपर्टी और कि अगर z plus z bar zero हो जाए, इसका मतलब क्या है, z plus z bar zero हो गया मतलब रियल पार्ट जीरो हो गया। रियल पार्ट जीरो होता है, ऐसे Complex Number को क्या बोलते हैं, प्योरली इमेजिनरी। तो z is purely imaginary, z is purely imaginary number, कि z हमारे पास प्योरली इमेजिनरी नंबर होगा। यहाँ तक की बातें एकदम चमक में आ रही हैं, हाँ या ना, यस और नो, कि भाई हमारे पास ये सारी की सारी प्रॉपर्टी किसकी है, Conjugate की। All these are the properties of conjugate. अब जैसे इस पे कुछ क्वेश्चन करते हैं कि भाई Conjugate से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे बन सकते हैं। जैसे हटा देता हूँ मैं इसे प्रॉपर्टीज से रिलेटेड। हाँ जी, क्वेश्चन की स्टार्ट करते हैं। जैसे question number one, question number one मैं करवाता हूँ कि जैसे हमारे पास ये है x प्लस आइटा वाई की power five is equal to a plus iota b दे रखा है। X प्लस आइटा वाई की power five a plus iota b y दे रखा है। Find y plus iota x की पावर फाइव, कि भाई इसको बताना है कि ये किसके बराबर होगा। अब देखो ये Conjugate से ही करेंगे तो बड़ा जल्दी आ जाएगा, और अगर वैसे करेंगे तो बहुत मेहनत करनी पड़ जाएगी। अब कैसे करें, जैसे y प्लस आइटा x क्या है, y प्लस मतलब आइटा जो है y के साथ नहीं है x के साथ है, तो मैं ऐसा करता हूं इस वाले में आइटा कॉमन ले लेता हूं, आइटा मैंने कॉमन लिया तो आइटा की पावर फाइव बाहर आएगा, ये बचेगा एक्स अपॉन आइटा, ठीक, प्लस वाई की पावर फाइव, और ये हमारा किसके बराबर है, ए प्लस आइटा बी के बराबर है। क्लियर। अब ये है one upon iota, one upon iota को हम क्या लिख सकते हैं भाई, one upon iota, one upon iota, iota की मल्टीप्लाई कर लो ऊपर नीचे, तो ये हो गया माइनस आइटा, तो ये हो गया माइनस आइटा एक्स, तो ये हो गया y माइनस आइटा एक्स की पावर फाइव, और ये आइटा की पावर फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, इंटू आइटा बराबर ए प्लस आइटा बी। ठीक बात, आइटा को डिवाइड में ला सकते हैं, ये आइटा को हम यहाँ डिवाइड में ले आए। ठीक बात, आइटा को डिवाइड में ले आए, अलग अलग लिखा, तो ये a upon iota minus iota a हो जाएगा और ये आइटा आइटा कट जाएगा बी, मतलब ये चीज इसके बराबर है। चमका यहाँ आया था, यहाँ तक। हमें ये नहीं निकालना, हमें तो ये निकालना है, इसका ये क्या है, Conjugate. तो दोनों साइड ऐसा करते हैं, Conjugate बाहर ले लेते हैं। तो इसका Conjugate क्या होगा, y प्लस आइटा एक्स की पावर फाइव, और इसका Conjugate क्या होगा, b प्लस आइटा ए। तो ये किसके बराबर है, b प्लस आइटा ए के बराबर है। खत्म। हाँ जी, चमका ये क्वेश्चन कि कैसे करना था, this is b plus iota a, done. चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, है ना, एक क्वेश्चन और करते हैं। जैसे question number two, find complex number which satisfy the equation z cube is equal to z bar. Find all possible value of z, find all possible value of z, कि भाई z की सारी पॉसिबल वैल्यू बताओ कि z cube into z, z cube बराबर z बार, कि भाई z की सारी पॉसिबल वैल्यू हमारे पास क्या आनी चाहिए। अब देखो z cube बराबर z बार हमें दे रखा है और हमसे ऑल पॉसिबल वैल्यू इन्होंने पूछी है। अब ऑल पॉसिबल वैल्यू निकालने के लिए हम इसमें दोनों साइड मॉड ले लेते हैं। तो मॉड z क्यूब बराबर मॉड ऑफ z बार, और मॉड ऑफ z बार क्या होता है, मॉड z होता है। तो मॉड z क्यूब बराबर मॉड z, तो इसको अगर इधर ले आए तो मॉड z कॉमन लिया, mod z square minus one बराबर शून्य। तो मॉड z या तो जीरो है या मॉड z स्क्वायर वन है तो मॉड z वन है। भाई मॉड z तो पॉजिटिव ही होगा, मॉड z कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। तो मॉड z या तो जीरो है, मॉड z वन है। मॉड z जीरो, किसी Complex Number का मॉडुलस जीरो, तो वो Complex Number क्या होगा, जीरो प्लस जीरो आइटा। तो इससे एक सॉल्यूशन आ गया z बराबर जीरो प्लस जीरो आइटा।
zero plus zero iota, ये Complex Number आ गया। ठीक, एक सॉल्यूशन तो ये हो गया। अब अगर बात करते हैं मोड जेड अपना वन के बराबर है, मोड जेड अपना वन के बराबर है तो बेटा जी क्या होगा, जेड जेड बार वन होगा, हाँ है ना। अब हमें इक्वेशन दे रखी है ये, तो जेड क्यूब बराबर जेड बार, जेड बार को मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन जेड, भाई जेड बार बराबर वन अपॉन जेड लिख सकता हूँ यहाँ से, Z bar one upon Z लिख लिया, तो यहाँ से हमें क्या मिला, जेड की power four is equal to one, तो जेड स्क्वायर बराबर plus minus one, Z square plus minus one, तो जेड अगर प्लस जेड स्क्वायर वन है तो प्लस माइनस वन और माइनस वन है तो प्लस माइनस आइटा। तो जेड की कितनी पॉसिबल वैल्यू आ गई, पाँच, zero one minus one iota minus iota. चमका बेटा जी क्वेश्चन ये, हाँ या ना। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं कि भाई हमारे पास Conjugate बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए क्वेश्चन ज़्यादा करने चाहिए इसके। जैसे एक क्वेश्चन और करते हैं, क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री कि इफ, क्वेश्चन नंबर थ्री लिखिए, if mod z mod six z minus iota upon two plus three iota z का mod that is less than equal to one, then show that mod z is less than equal to one by three. बढ़िया क्वेश्चन है, सारी प्रॉपर्टी जितनी भी मैंने पढ़ाई हैं वो लगभग सारी यूज यहाँ पे आने वाली हैं। अब यहाँ पे mod z is less than equal to one दे रखा है, ठीक है। अब this is less than equal to one दे रखा है, तो अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसका square less than equal to one कर सकते हैं। दुख इसमें कुछ नहीं भाई, दोनों साइड पॉजिटिव है, वी कैन डू स्क्वायर। दोनों साइड स्क्वायर कर लिया, स्क्वायर करने के बाद हमने मोड जेड स्क्वायर, भाई मोड जेड स्क्वायर क्या होता है, जेड जेड बार, इस प्रॉपर्टी का यूज किया, करते हैं तो six z minus iota two plus three iota z bar, two plus three iota z, ठीक है, जेड ही है ये, इंटू इसका Conjugate six Z bar, Z का Conjugate Z bar minus iota का प्लस आइटा अपॉन नीचे वाला क्या होगा, two minus three iota z bar less than equal to one, ठीक है। ऊपर वाले दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखूंगा और नीचे वाले दोनों को मल्टीप्लाई करके उधर ले जाऊंगा। चलिए ऊपर वाले six into six thirty six z z bar plus six iota z minus six iota z bar और माइनस आइटा स्क्वायर मतलब प्लस वन।
भाई minus iota square plus one less than equal to two into two four, ठीक है, और two into three minus six iota z bar, ठीक है, ये हो जाएगा प्लस सिक्स आइटा जेड, ठीक है, और ये हो जाएगा माइनस नाइन भाई three into three nine iota square z z bar. ये हमारे पास कहानी आ गई। अब देखो सिक्स आइटा जेड इससे कैंसिल आउट हो गया, सिक्स आइटा जेड से, six iota z bar minus ये इससे कैंसिल आउट हो गया, ठीक बात। अब यहाँ पे ये तो हो गया thirty six mod Z square, ये वन फोर ये थ्री इधर आ जाएगा, है ना, वही फोर माइनस वन थ्री आ जाएगा, आइटा स्क्वायर माइनस वन तो ये हो गया plus nine mod Z square. चमका जी यहाँ तक, इसको इधर ले आए तो twenty seven mod, sorry twenty seven mod z square less than three, तो mod z square less than equal to one by nine, तो which implies mod z less than equal to one by three. हाँ जी, चमका या नहीं चमका, यस और नो, गॉट इट। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, let's do one more problem on this conjugate, कि भाई एक Conjugate क्वेश्चन और, ठीक है। तो क्वेश्चन है कि four, if z minus one upon z plus one is purely imaginary number, purely imaginary number, अगर ये प्योरली इमेजिनरी नंबर है तो फाइंड मॉड z, कि भाई मॉड z कितना होगा, find the value of mod z, कि भाई मॉड z हमारे पास कितना आएगा, ठीक है। अब ये एक प्योरली इमेजिनरी नंबर है तो मॉड z कितना आएगा ये हमें बताना है, ठीक है। अब z minus one upon z plus one, purely imaginary मतलब, प्योरली इमेजिनरी मतलब real part zero. Real part क्या होगा भाई, real part of z is zero. Real part क्या होगा, z प्लस z बार। भाई रियल पार्ट क्या होगा भाई, two times real part of क्या होगा, z plus z bar upon two, तो z plus z bar upon two बराबर जीरो। हाँ या ना भाई, अगर रियल पार्ट देखना है तो z plus z bar upon two that will be the real part. अब यहाँ पे z है ये पूरा, तो मैं ये लिखता हूँ अब, तो z plus minus one upon z plus one plus z bar minus one upon z bar plus one, इन दोनों का सम कितना हो गया, जीरो। एलसीएम लिया, ठीक है, तो z plus one into z bar plus one, यहाँ पे करा मल्टीप्लाई, थोड़ी सी जगह ज़्यादा बना लेते हैं, ये हो जाएगा z z bar mod z square plus z minus z bar minus one plus z z bar mod z square minus z plus z bar minus one is equal to zero. Z Z Z bar Z bar, तो ऊपर वाला जीरो होना चाहिए, तो two mod z square minus two is equal to zero, कि भाई ये जीरो होना चाहिए, ये जीरो होना चाहिए, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, मोड जेड बराबर वन। हेंस प्रूफ, हेंस प्रूफ के वैल्यू निकालने दिया मैं, तो ये हमारा आ गया। इसके बाद कोई दुख, कोई लोचा कि भाई Conjugate में हमें कुछ दुख हो रहा हो, कोई परेशानी हो रही हो कि कहाँ कहाँ से चीज़ें आ रही हैं अपने पास, नहीं ना। चलो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं हम, है ना, Conjugate का एक क्वेश्चन और देखते हैं कि एक क्वेश्चन और बढ़िया सा देखते हैं हम। जैसे क्वेश्चन ये है कि क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव कि Z one Z two Z three are three complex number, Z one Z two Z three are three complex number such that mod z1 is 1, mod z2 is 2, mod z1 is 1, mod z2 is 2 and mod z3 is nine, 3, sorry. Z1, Z2, Z3 are three complex number कि mod z1 is this, mod z2 is this, mod z3 is this, ठीक। And if mod z1 plus z2 plus z3 that is equal to 2, ये गिवन है, ठीक। Find value of 9 times z1 z2, 9 times z1 z2 plus 4 times z3 z1 plus z1, uh, z3 z1 plus z1 z2, ठीक है। 9 times z1 z2 plus 4 times z3 z1, ये z3 z2, uh, z1 z2, 9 times z1 z2, uh, 9 times z1 z2 plus 4 times z1 z3 plus z2 z3, z2 z3। इसकी वैल्यू हमें बतानी है कि इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आएगी।
अब देखते हैं भाई इसकी वैल्यू निकालनी है और ये सब चीज़ हमें गिवन है, कैसे हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, what should be the role कि भाई हम इसकी वैल्यू निकाल पाएँ। अब देखो यार इसकी वैल्यू निकालने के लिए मॉड जेड वन वन है तो Z one Z one bar one होगा, Z two Z two bar ये फोर होगा, Z three Z three bar ये नाइन होगा। गॉट इट भाई मॉड जेड का स्क्वायर जेड जेड बार हमारे पास होता है। अब ये निकालने के लिए हम ऐसा करते हैं, इस इक्वेशन में Z one Z two Z three तीनों कॉमन ले लेते हैं। तो Z one Z two Z three common ले लिया, Z one Z two Z three मैंने कॉमन ले लिया, तो बचा क्या, ये बचा nine upon Z three plus ये बचा क्या फोर अपॉन जेड टू और ये बचा क्या वन अपॉन जेड वन। यहाँ तक सही है बात भाई, इसकी वैल्यू निकाल रहे हैं और इसी को लेकर चल रहे हैं, this is equal to this, ठीक बात। अब यहाँ पे भाई मोड की प्रॉपर्टी से हम इसे लिख सकते हैं mod Z one into mod Z two into mod Z three into mod of this. अब नाइन अपॉन जेड थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ, nine upon Z three Z three bar, four upon Z two को मैं क्या लिख सकता हूँ, जेड टू बार, और वन अपॉन जेड वन को मैं क्या लिख सकता हूँ, जेड वन बार। यहाँ तक ठीक है भाई। अब mod Z one mod Z two mod Z three ये कितना है, one into two into three six हो गया ये तो भाई, मॉड जेड वन वन, ये टू, ये थ्री, तो सिक्स हो गया। अब यहाँ पे इसका मोड लिखें या इसके Conjugate का मोड लिखें, बात बराबर है। तो इसका मोड या इसके Conjugate का मोड, बात बराबर है। अब इसका Conjugate क्या होगा, Z three Z three bar, Z three bar का बार, तो वो होगा जेड थ्री, ये होगा जेड टू और ये होगा जेड वन, इस पूरे का मोड। अब ये दे कितना रखा है, टू, तो ये हो गया कितना, six into two, answer will be twelve. ठीक बात। तो value of this expression will be what, twelve. तो भाई ये हमारे पास बातें थी किसकी, Conjugate की, कि भाई किसी Complex Number का Conjugate आखिर होता क्या है, उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है और उसके प्रॉपर्टी से रिलेटेड शानदार प्रॉब्लम कैसी होती है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि इस लेक्चर से Conjugate की जो गुत्थी है, जो Conjugate की कहानी है, वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी, दिमाग में सेट हो गई होगी। तो Conjugate में इतनी ही बातें हैं, इस बातों से आप बहुत सारे प्रॉब्लम्स बना सकते हो, लगभग सारी ही प्रॉब्लम बना सकते हो JEE Main और JEEAdvanced की, इतना मेरा दावा है। ठीक है, तो इस लेक्चर में इतना ही रखता हूँ। अगर आपको ये पसंद आया है तो आप इसे खूब शेयर करें, खूब लाइक करें, खूब प्यार दें। इसी के साथ धन्यवाद।